हाई गाईज वेलकम तो दा लविल लाइट 369 टैरो कैसे हो आप सभी उमीद है आप सभी बहुत अच्छे होगे और फी लाइफ में आगे बढ़ रहे होगे है सो गाईज मैं हाजर हूँ आप सभी के सामने को न रीडिग लेके ओर रीडिंग होगी करमन फीलिंग करंट एंश के लिए दे न किस वक्त आपके पर्स और्ल जिस आपके लिए इस वक्त वार्य Siada का अपारे कैसा फील कर रहे हैं उन सब भी तरिके की रीडिंग्स मैं करती हूँ सब अभी हम रीडिंग को शुरू करते हैं और देख लेते हैं क्या आता है रीडिंग में सो पॉज़िव रहेगा गाइस कि करेंटली अभी आपके पुर्सिम की नर्जीज क्या है वो इस वक्त आपके बारे में क्या सोच रहे हैं कैसा फील कर रहे हैं उनके फीलिंग इमोर्शन थॉट्स आपके लिए क्या है प्रीज उनिवर्स बैता है हमें क्लियर कीजिए नर्जीज को गाइड कीजिए हमें क्लिए उन्ड़के पुरोके उन्ड़के लिए क्या ब्रादर के लिए weह स्रॉट्स आपके परिशन में थोड़े से परेशान से दिखाएंगे ही तिखाएंगे यह यहाँ पर इसा दिखाएंगे है जिसाँ में थेकी वह खुश नहीं हैं अपने आपसे अपनी सिचुएशन से मजबूरियाँ थे कुछ praticcoat पीछेख़ उपकुच pluck चीजह ़ो मजबूरी में करहे हैं उनका मन नहीं है बट मजबूरी में करना पड़ रहा है ऐसा कुछ है यहाँ पर जैमना लिब्रा एक्वेरियस आपकी पार्टनर या आपका साइन हो सकता है एस ओफ सोट्स आ या या। son सबादने मों मजब चत्तर परिशान से दिखाई देते हैं बहुत कुछ दिमाओ में चलता रहता है आप से लेटिद Joint मत तर summarize करना लिएक जवाब दिमाओ से नहीं आ पारहा हुं तथावर क्याईस मुझे आपर ऐसा दिखाई देता है कि आपके कनेक्शन में भी काफी दा प्रॉब्लम चल रही है इस कनेक्शन को क्लियर्टी की जरुरत है, क्लियर कॉम्मुनिकेशन की जरुरत है यह ज़ा है और शयाद आपके पर सORA कॉछ परह्ली कर रहे है कि और आपके परसन का दिखा है कि नहीं गदाल बने दाथ है कि इस कि आपके पर सरेख्राई में इसे कि यह पिताना है यह वो वाली एनर्जी है कुछ कुछ ट्रस्ट इस्यूस भी में भी आप दोनों के बीश में आये हैं 8 of wands मुझे ट्रांस्वोमेशन वाली एनर्जी फील होती है यह जो ट्रांस्वोमेशन वाली एनर्जी होती है और उसी के साथ new beginning भी दिखाई देती है कैस मुझे आप ऐसा दिखाई देता है जैसे आपके person आपके लिए feelings रख रहे हैं आपसे बात करने का मन करता है लेकिन जैसे वो surrender कर चुके हैं चीजों को कि जो होगा जैसा होगा अपने आप हो जाएगा जैसे कोतन इनसान खुद से effort लेना बंद कर देता है और यह करके बैठ जाता है कि अब होगा तो अपने आप हो जाएगा कुछ नहीं होगा तो उसको भी accept करेंगे तो वैसे energy में मुझे आपके person दिखाई देते हैं four of wands the magician मिस्स करते हैं आपको बहुत जाद आपके साथ बिताय हुआ वक्त आपके साथ बिताय हुआ टाइम बहुत मिस्स करते हैं उसको काफी खुछ थे ही है आपके साथ कोई ऐसी मुझे दिक्कती दिखाई देती कि यह खुछ नहीं देती इनको जैसा सब्सक्राइए था एके सब्सक्राइब आपगे सब्सक्राइब अभिन को पर्सक्राइब नियुक्त्यूейств hear इनको प्रैकृतिकल माइन्द रचान नेन सब्सक्राइब. बात यहां पर यह है कि आपको भी भी बहुत याद करते हैं गाइस क्या मजबूरी है इनकी आपसे दूर रहने की आपसे बात ना करने की प्लीज उनिवर्स बता है क्या मजबूरी है इनकी सबसे पहले हाँ पर फाइव पैंटिकल की नर्शी है दी हैंग मैं नाइट ओफ पैंटिकल्स काइस आवर मुझे सब्सब् hunीर जो यह मजबूरी है इनकी खुद के माइड की है कोई ऐसी बाहरी प्रॉब्लम मुझे नहीं दिखाई देती है मुझे इनके ठाट्स की प्रॉब्लम दिखाई देती है आपके परसन को ऐसा फेल होता है कि यह अभी stable नहीं है यह अभी किसी बड़े फैसले के लिए ready नहीं है वो stable mind नहीं है वो stable life नहीं है अभी इनके पास पतलब यहाँ पर ना कोई खास reason नहीं है यहाँ पर इनी क्या खुद के इनके thoughts हैं जो इनको आपसे दूर करते हैं इनको अभी सही नहीं है वक्त अभी इस चीज के लिए वक्त नहीं है और अभी कुछ भी serious करने का वक्त नहीं है अभी अपने आपको यह unstable सा देखते हैं यह मुझे आपर इनका दिखाई देता है मजबूरी दरसल यह खुद बना रहे हैं है नहीं मजबूरी है बना रहे है जबरदस्ती की ऐसा कुछ है यहाँ पर यह वही अगैन बार बार वही चीज़ें आ रही है इनको लगते हैं इनको और भी बहुत सारी चीज़ें करनी हैं अगैन वही आया है यहाँ पर यह इनको ऐसा लगता है कि स्टैबल नहीं है अपनी लाइफ और अभी जैसे रेड़ी नहीं है यह किसी भी चीज़ में अगर कमीट्मेंट वगरा का बीश हो तो यह ऐसा लग रहा है जैसी इनका यह कि मैं रेड़ी नहीं हूं उस चीज़ के अभी मुझे काम करना है खुद के उपर अभी टाइम चाहिए और तो ऐसा कोछ यहाँ पर मुझे इनके साइट से दिखाई देता है स्कॉल्पियो अक्वेरियस एरिस लिए साजिटरियस में सिंग दानु राशी गुंब राशी वर्शिक राशी यह साइन आप के लिए सिगनिफिकेंट हो सकते है टॉरिस वर्गो कैप्रिकॉन व्रशब कन्या और मकर राशी इंस्टेंक्ट बिरिस्वेट एक्सिप्टेंस रही बात वापस लॉटने की यह लॉट के आएंगे आपकी लाइफ में वापस से यह मुझे दिखाई देते हैं अगर आपका अभी हालफलाल बर्दे आने वाला है तो यह आपके बर्दे वाले दिन आपको विश्ट करेंगे कॉंटेक्ट करेंगे आपसे यह मुझे दिखाई देता है आगे आने वाले टाइम पर यह अपनी इंटुशन को फॉलो करेंगे यह कमबैक करेंगे आपकी लाइफ में करेंगे अपनी गलती को लाइक कुछ ऐसा है आगे आने वाले समय में कि अभी जो यह करेंगे को रियलाइज होगा कि नहीं गलत कर रहे हैं यह यह लौट के आएंगे यह यह एक सप्राइज से कम नहीं होगा बिल्कुंग और यह लाइज होगा यह आएंगे वापस से ठीक है तो ऐसा मन में अगर है आपके सवाल कि अभी आएगे कि नहीं आएंगे लौट के आएंगे भाई ठीक है आएंगे वापस से जादा परेशान होने की ज़रुरत नहीं है यह क्या करते हैं कि जस्बाती होके एक्षन ले लेते हैं और फिर बाद में दीरे दीरे बैलेंस में आते हैं तो समझ में आते हैं यह क्या कर दिया यह गरत कर दिया ऐसे नहीं करना था तो ऐसा होता है इनके साथ हो सकता है पहले भी यह कर चुकी है आना जाना और जाने का कोई रीजन नहीं होता लेकिन यह ब कोई भी बड़ा फैसला मतलो वस यह कहूंगे क्यों आपकी परसन को ऐसा लगता है यह करते हैं कि अब भी पेशन्स रखना चाहिए चीजों में सबर रखना चाहिए जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए जल्दबाजी से चीजे खराब हो जाएंगी ऐसा इनको लगता है ऐसा इ अब पैसों से लेटिड कोई प्रॉब्लम इसू इनका चल रहा है आज आए दरसल आपके पार्टनर जो है वह हम कहते हैं कि भगवानने को सोचा होगा हमारे लिए और हम बिलीफ करते हैं उस सीज़पर कि भगवानने को सोचा होगा तो वह होगा वही अच्छा रहे गा ऐस करना तो बहुत कुछ चाहते हैं और यहाँ पर आपके साथ एक स्ट्रॉंग कनेक्शन भी उनको फील होता है पैस्टनेट भी है वह आपके लिए लेकिन इन दिसीजन है इस कनेक्शन को लेकर के अगर आपको कुछ बोलते नहीं है अगर आपको क्लिर्टी नहीं देते हैं अगर यह जादा बात नहीं करते हैं उसके पीछे भी यह है रीजन कि आपको किसी भी तरीके का मतलब कोई भी टाइम पास नहीं करना चाहते हैं यह और कोई भी माइंड गेम या कुछ ऐसा नहीं कर कि कि आपको यह बोलते रहें कि बहुत प्यार बहुत प्यार और नुक्ism को न के अच्छी नहीं लगती है उनको ऐसा लगते कि नहीं यह थो होता है। जब मैं किलियर नहीं हूँ अपने माइन में और मैं किसी और को पकड़ के बैठाऊं या उसको रोक के बैठाऊं तो अच्छी बात नहीं है छोड़ देना अच्छा है या वहां से निकल जाना अच्छा है नहीं तो यह सब चीजें दोका चलकपट और टाइम पास लगता है यह भी आपकी परसन का माइन सेट है काफी मिच्चॉर एनरजी है आपकी परसन की no doubt तो guys यह किसी भी तरीकी का time pass नहीं करना चाते हैं आपको किसी भी तरीकी की confusion में नहीं रखना चाते हैं इसलिए यह ऐसे करते हैं और feelings हैं आपके लिए तो lot आते हैं याद आते हैं तो आजाते हैं आपसे बात कर लेते हैं लेकिन इनके दिल पे ये बहुत ज़्यादा बोज जैसे है कि ये आपको कोई clarity नहीं दे पा रहा है और बिना clarity के रिष्टे में रहना इनको अच्छा नहीं लग रहा है इनको असे ल पाना रहता है क्योंकि clarity नहीं है माइन में इस वज़े से ये in and out वाल इनर्शी आपके person की रहती है इनकी तरह से में definitely messages देखूंगी कि आपके लिए क्या messages हैं इनके side से क्योंकि ये पसंद तो करते हैं लेकिन अभी ready नहीं है कुछ चीजों के लिए तो ये आपको किसी भी तरीके कि उसमें नहीं रखना चाहते है क्या आपको कहते रहें प्यार करते और आपको ऐसे ही लाइक टालते रहें टालते रहें वह नहीं करना इनको इनको clear रखनी है सारे चीज़े अभी clarity नहीं है तो इसलिए ये खुद बहुत परेशान है you inspire me आप इनको inspire करते हो guys you do good for me आप बहुत अच्छो इनके लिए इनको ऐसा लगता है इनको believe है हम दोने दूसरे के लिए बने हैं तो सब ठीक हो जाएगा अपने time पर इनको ऐसा लगता है बहुत को सीखा इन्होंने आपसे आपके साथ रह करके इनको लगता है आप perfect हो इन के लिए देखो सारी चीज़े हैं यह hide कर रहे हैं अपनी real feelings को आप से यह अपनी family से भी आपके बारे में बताना चाहते हैं लेकिन अगयान में यह कौंगे कि उनको भी सई time नहीं लगता है इन सब चीजों का बताना चाहते हैं रहना चाहते हैं सब ठीक है feel भी होता है आप के साथ एक connection feel होता है कि आप उनके life partner हो लेकिन अभी उनको लगता है कि सही समय नहीं है अभी थोड़ा time लेना चाहिए दरते भी हैं आपको खोने से यह move on इनको पता ही आपसे move on नहीं हो सकते कहिने कि आप उनके दिलो दिमाह में मिशर रहोगे I am deeply sorry that I walked away from you इस चीज के लिए deeply sorry feel करते हैं कि यह ऐसे अचानक से चले जाते हैं commitment का डर है यहां पर commitment को लेकर के थोड़ा सा problem है यह show off करते हैं शोशल मीडिया पर बहुत जादा आपको दिखाने के लिए ठीक है जो भी इनका शोशल मीडिया पर आपको देखने को मिलता है तो यह चाहते हैं कि आप देखो ठीक है और वो कि यहां पर एक चीज देख रहे हूं कि अगर इनकी तरफ से आपको कोई message चाहिए आप इनकी status पर focus कर सकते हो वो कहीं न कहीं आपके लिए ही लगाते हैं इनको नहीं पसंद जब आप इनको ignore करते हो मतलब इनका यह है कि आप ignore मत करो इनको समझो इनकी conditions को जैसा भी चल रहा है उसको accept करो लग यह person न मुझे ऐसा दिखाए देता है जिसे इनका दिल कुछ और करना चाहता है लेकिन यह कर कुछ और रहे हैं प्रॉब्लम यहां पर यह दिखाए देती है जिसकी वज़े से ज्यादा परिशान है बाबा की तरफ से आपके लिए क्या मेसेज है ड्ट ले से भी से आपके बाल की तरफ से आपके लिए प्लिस बाबा गाइड कीचे हमारे व्यूवर्स को सोल ग्रूप हार्मनी सबसे पहला मेसेज यहां पर यह गाइस कि अकेलेपन में रहने की बजाए है कि आप उन लोगों के साथ रहो जिनके साथ रहके आपको अच्छा लगता है सोल फामली के साथ जुड़ो उन लोगों के साथ जुड़ो जो आपको आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट करते हैं आपकी खुशी में खुश होते हैं उन लोगों के साथ time spend करो, उनके साथ रहो, अकेले मत रहो, अपनी life पर peace लाने की कोशिश करो, अपने आपको balance में लाने की कोशिश करो, कुछ health issues चल रहे हैं, उदी का इस्तमाल करो, और उदी का आप देखो, अपनी problem के साफ से google करके देखो, कि आप कैसे उसका इस्तमाल कर स करते हो, तो उसी base पर आप कीजेगा, लेगिन याप पर है message किसी के लिए कि उदी यूज करो, आपको help करेगी, guys यहाँ पर message यह है कि चाए, ठीक कभी-कभी ना हमें गलत लोगों के साथ भी attachment हो जाते हैं, ऐसे लोग जो toxic होते हैं, ऐसे लोग जिनके साथ एक attachment है, लेकिन अमारे लिए अच्छे नहीं है, तो यहाँ पर बाबा का ये भी message है कि छोड़ो उनको अभी, उनके हाल पे, और उन लोगों के साथ जुड़ो, जो लोग आपके बारे में अच्छा सोचते हैं, वो आपके लिए जादा बैटर रहेगा इस ताइम में, थ्री मैजिक्स का ध अच्छा और दूसरे का भी अच्छा हो, इन तीन चीजों का ध्यान रखो क्योंकि तीन चीजे मिलके ही कर्मा बनाते हैं, तो अफकोस अपने कर्मा पर ध्यान दो, हम जो सोचते हैं वो भी हमारा कर्मा है, जो हम बोलते हैं वो भी कर्मा है, जो हम करते हैं वो भी कर्मा है, पास्ट में जो भी प्रॉब्लम्स रही, बैड मैमरीज पास्ट की जितने भी रही, सब को अपनी लाइफ से कट के लिए और कैंसल कर दो, मतलब भूल जाओ, क्योंकि भूलना ही है, आप देखो, अगर आपको याद आती है, अपने आप से कहो, कि पास्ट बीच चुका है, अ अब उसमें हम वापस जाके नहीं कुछ कर सकते हैं, आगे का देखना है, कि आगे हमसे वो चीज ना हो अगर कुछ हूआ भी है तो, ठीक है, गलत गलती भी होई है तो, तो पास्ट के चीज़ों को छोड़ दो, ओल्ड मैमरीज को छोड़ दो, हाँ भूला नहीं जाता, कहन असान है, लेकिन भूलने के जब बारी आती है, तो नहीं भूला जाता है, लेकिन कोशिश करो उनको अपनी लाइफ से बहार निकालने, कि अप उसके जगे आप थौट डालो, कि आगे से नहीं होगी वो चीज़े, और अपने आप पर उसके लिए वोक करो, ओके, तो यहां मिलती हूँ आपसे नेक्स रीडिंग में, तब तक अपना ख्याल रखें, बाबाई, टेक केर, सी यू अगें